Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे। इनफैक्ट uh, आज का जो वीडियो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें हम लोग एक बहुत ही कॉन्सेप्चुअल टॉपिक कवर करेंगे। टॉपिक का नाम है Back Propagation in CNN। ठीक है, तो हम लोग CNN पढ़ रहे हैं और हमने पास्ट में एएनएन के ऊपर Back Propagation पढ़ा था। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि एक CNN आर्किटेक्चर के ऊपर Back Propagation कैसे काम करता है। Uh, मैं आपको पहले से थोड़ा एक काइंड ऑफ डराना चाहूँगा कि थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है ये टॉपिक। दैट इज़ वाई मैंने इस पूरे टॉपिक को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। मैथ्स uh, थोड़ा डिफ़िकल्ट होगा और हो सकता है कि आपको मल्टीपल टाइम्स देखना पड़े। There is another issue with this topic कि इसके ऊपर बहुत कंटेंट अवेलेबल नहीं है इस पॉइंट पे इंटरनेट के ऊपर, तो काफ़ी मेहनत करनी पड़ी मुझे और काफ़ी सारा मैथ्स काइंड ऑफ मैंने खुद से कॉपी पेन लेकर के काइंड ऑफ फॉर्मुलेट किया। uh, तो सो द होल आइडिया इसकी थोड़ा डिफिकल्ट होगा, पहले से मैं बता दे रहा हूँ। आपको क्या करना है कि तीनों वीडियोस देखने हैं, इफ़ पॉसिबल मल्टीपल टाइम्स देखने हैं एंड इफ़ पॉसिबल साथ में कॉपी पेन लेके बैठो बिकॉज काफ़ी सारा मैथ्स आने वाला है। ठीक है, तो फर्स्ट वीडियो में हम लोग ओवरऑल काइंड ऑफ समझेंगे कि Back Propagation CNN के ऊपर अप्लाई कैसे होता है। सेकेंड uh, पार्ट में हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि कॉन्वोल्यूशन ऑपरेशन के ऊपर Back Propagation कैसे अप्लाई होता है, मैक्स पूलिंग के ऊपर Back Propagation कैसे अप्लाई होता है, फ्लैटन के ऊपर मैक्स Back Propagation कैसे अप्लाई होता है। ठीक है, और in the last part, third part में हम लोग एक थोड़ा कॉम्प्लेक्स CNN आर्किटेक्चर के ऊपर फिर से Back Propagation करके देखेंगे। द होल आइडिया इज कि आपको ये बहुत डिफिकल्ट टॉपिक अच्छे से समझाना है। uh, बहुत जगहों पे इसको कवर नहीं किया जाता, इनफैक्ट बुक्स में भी, टेक्स्ट बुक्स में भी मैंने देखा है कि इसको कवर नहीं किया जाता। ऑनेस्टली uh, उतनी ज़रूरत है भी नहीं बिकॉज केराज सब कुछ आपके लिए हैंडल कर देता है। But again Deep Learning, machine learning में जितना आपका अंडरस्टैंडिंग डीपर लेवल पे होगा उतना आप अच्छे से टूल्स को यूज़ कर पाओगे। तो आई जस्ट वांटेड कि आपको ये डिफिकल्ट टॉपिक भी अच्छे से आता हो। सो या that's it, let's start the video. So guys, let's start with a very simple CNN architecture, ठीक है, ताकि हमें चीज़ें आराम से समझ में आए और फिर हम लोग धीरे धीरे थोड़ा कॉम्प्लेक्स आर्किटेक्चर भी डिस्कस करेंगे। तो मान लेते हैं कि हमारे पास एक इमेज है, ठीक है, and this image is six cross six pixel और इसको आप एक फ़िल्टर के थ्रू पास करवा रहे हो और ये फ़िल्टर है थ्री क्रॉस थ्री, ठीक है। ऑब्वियसली यहाँ पर एक बायस टर्म भी होगा, हर फिल्टर का एक बायस होता है, so it will also have a bias.
और यहाँ से आपको जो मिलेगा वो होगा आपका फीचर मैप, ठीक है। फीचर मैप को आप पास करोगे रेल्यू ऑपरेशन के थ्रू, तो अगेन आपको फीचर मैप ही मिलेगा बट रेल्यू के थ्रू मिलेगा। सो मान लो अगर यहाँ पे नेगेटिव वैल्यूज़ है तो वो यहाँ पे ज़ीरो हो जाएंगी और यहाँ पे सारी पॉजिटिव वैल्यूज़ सेम रहेंगी, ठीक है। तो बेसिकली फीचर मैप है, रेल्यू के थ्रू पास हो गया। इसके बाद हम क्या करेंगे, हम इसको मैक्स पूलिंग ऑपरेशन में पास कर रहे हैं, तो बेसिकली ये फीचर मैप छोटा हो जाएगा या बोल सकते हो आधा हो जाएगा। फीचर मैप का सेटिंग वही है, टू क्रॉस टू का आपका, अ, विड्थ और हाइट है और स्ट्राइड भी टू है, ठीक है। और फिर अब क्या कर रहे हो आप, आप इसको फ्लैटन कर रहे हो, ओके। फ्लैटन करने से आपको एक, अ, बेसिकली वन डी टेंसर मिल जाएगा, जिसको आप फाइनली एक सिंगल आउटपुट न्यूरॉन में भेज रहे हो, जो हमें यहाँ पे हमारा वाई हैट या प्रिडिक्शन दे रहा है। तो दिस इज द आर्किटेक्चर, ठीक है। इस पूरे आर्किटेक्चर में there is one convolution layer जिसमें एक फिल्टर है, ठीक है, plus there is a max pooling layer, और बस उसके आउटपुट को हमने फ्लैटन कर दिया और उसको हमने इस सिंगल न्यूरॉन के पास भेज दिया। आई होप आपको समझ में आ रहा है। अब एक बार हम लोग बात कर लेते हैं कि पूरा का पूरा जो टेंसर फ्लो कर रहा है उसका शेप क्या होगा। सो, यहाँ पे जो शेप है वो सिक्स क्रॉस सिक्स है। हमारा इमेज का shape is six cross six, three cross three हमारा फिल्टर है। आपको भी पता है कि जब कॉन्वोल्यूशन होगा और यहाँ पे हमारा फीचर मैप हमें मिलेगा तो इसका शेप हो जाएगा four cross four cross one, because एक ही फिल्टर है। अब जब आप उसके ऊपर रेल्यू लगाओगे तो शेप में कोई चेंजेस नहीं आएंगे, शेप उतना ही रहेगा। फिर जब आप मैक्स पूलिंग लगाओगे तो ये टू क्रॉस टू हो जाएगा, ठीक है। और फिर जब आप इसको फ्लैटन करोगे तो ये फोर हो जाएगा, और फिर यहाँ पे इस जगह पे आउटपुट में आपको वन क्रॉस वन का बेसिकली एक स्केलर मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका पूरा का पूरा शेप है। You have to first visualize कि पूरा का पूरा जो टेंसर फ्लो कर रहा है उसका शेप किस तरीके से चेंज हो रहा है। अब हम लोग ये भी डिस्कस कर लेते हैं कि इस CNN आर्किटेक्चर में कितने Trainable Parameters हैं, ठीक है। तो we are going to discuss how many trainable parameters are there. अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर पूरे आर्किटेक्चर में आपको सिर्फ दो ही जगहों पे Trainable Parameters मिलेंगे। एक है यहाँ पर कॉन्वोल्यूशन फिल्टर के पास और एक है यहाँ पर जहाँ पे आपने फ्लैटन किया, ठीक है। तो यू कैन क्लियरली सी कि सबसे पहले तो ये थ्री क्रॉस थ्री फिल्टर है, तो टोटल मिला के यहाँ पर नाइन वेट्स हैं, ठीक है। You can call this matrix as W one. So W one क्या है? W one is a weight matrix जिसमें there will be nine weights, plus यहाँ पर एक बायस होगा जिसको हम बी वन बोलेंगे, which is basically one cross one, या फिर आप उसको स्केलर की तरह भी ट्रीट कर सकते हो, ठीक है। और सिमिलरली यहाँ पर सिंस हमारे पास चार इनपुट है तो ये चार वेट्स होंगे, तो यहाँ पर आप डब्ल्यू टू इमेजिन कर सकते हो, which will basically be a matrix of four values, ठीक है। ऑल्सो ये जो न्यूरॉन है इसका एक बायस होगा, इसको हम बी टू बोलेंगे और इसको भी हम वन क्रॉस वन या फिर एक स्केलर की तरह ट्रीट कर सकते हैं। सो इन शॉर्ट हमारे पास है डब्ल्यू वन जिसका शेप है थ्री क्रॉस थ्री, हमारे पास है बी वन जिसका शेप है वन क्रॉस वन, हमारे पास है डब्ल्यू टू जिसका शेप है वन क्रॉस फोर और हमारे पास है बी टू जिसका शेप है again one by one. So in total हमारे सिस्टम में there are nine plus one ten, ten plus four fourteen, fifteen trainable parameters, ठीक है। सो बेसिकली जब हम अपने इस CNN मॉडल को ट्रेन करेंगे, Back Propagation अप्लाई करेंगे, हमें इन फिफ्टीन पैरामीटर्स का ऑप्टिमम वैल्यू निकालना है जो इस लॉस को मिनिमाइज करेगा, ठीक है। बाय द वे लॉस यहाँ पर since we are going to take a binary classification problem, मान लो यहाँ पर एक कैट का फोटो है और हमें डिटेक्ट करना है कि कैट है या डॉग है, तो it is a binary classification problem. तो लॉस फंक्शन यहाँ पर वही होगा जो आपने मशीन लर्निंग में पढ़ा है, लॉजिस्टिक रिग्रेशन एक्सेट्रा में, माइनस वाई आई Log y i hat minus one minus y i log of one minus y i hat ठीक है? ये एक सिंगल इंस्टेंस का लॉस है और अगर आप पूरे के पूरे बैच के ऊपर लॉस निकालना चाहते हो तो आप एवरेज लॉस निकालोगे, बेसिकली समेशन करके एन से डिवाइड कर दोगे नंबर ऑफ इमेजेस जो आपके पास है। But you get the idea. CNN में भी जो आपका लॉस होता है वो बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी ही होता है। अगर आप मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम कर रहे हो तो वहाँ पे आपको सॉफ्ट मैक्स वाला लॉस लग जाएगा। ठीक है, you get the idea. Loss बिल्कुल वही है। अब मैं क्या करने जा रहा हूँ कि हमारा ये जो CNN आर्किटेक्चर है ना, इसका मैं एक लॉजिकल डायग्राम बनाने जा रहा हूँ। लॉजिकल डायग्राम हमें आगे हमारा काम करने में हमें हेल्प करेगा। ठीक है, सो हमारा लॉजिकल डायग्राम कुछ ऐसा होगा कि हम अपना इमेज को एक्स बुला रहे हैं, ठीक है, और एक्स के ऊपर हम कॉन्वोल्यूशन ऑपरेशन कर रहे हैं with the help of a filter with weight 1 and bias 1, और ये करने पे हमें z1 मिल रहा है, which is basically this feature map. ठीक है, इस z1 के ऊपर हम लोग रेल्यू अप्लाई कर रहे हैं और उससे हमें a1 मिल रहा है, हमारा activation, which is this thing. ठीक है, इस a1 के ऊपर हम लोग मैक्स पूलिंग अप्लाई कर रहे हैं जिससे हमें p1 मिल रहा है। कुछ भी नाम रख सकते हैं, हमने p1 बुला लिया। और इस p1 के ऊपर हम फ्लैटन कर रहे हैं जिससे हमें f मिल रहा है, और f हमारा इनपुट है, अ, टू दिस नोड, ये जो न्यूरॉन है। तो f will go to this node और यहाँ पे पहले z2 कैलकुलेट होगा। बेसिकली f में क्या है, f में देर आर 4 वैल्यूज। ये 4 वैल्यूज को आप इन वेट्स के साथ डॉट प्रोडक्ट करोगे और इसके बायस के साथ ऐड करोगे, तो वही आपका z2 है। और z2 को आप सिग्मॉइड में भेज रहे हो जो आपको a2 दे रहा है, और a2 ही आपका प्रेडिक्शन है। और फिर a2 से आप लॉस कैलकुलेट कर रहे हो। ये पूरा एक Logical Flow है हमारे CNN आर्किटेक्चर का।
एक बार मैं रिवाइज करवा देता हूँ। आपका x आपके फिल्टर के साथ कॉन्वॉल्व कर रहा है, उसमें बायस ऐड हो रहा है तो आपको Z1 मिल रहा है। Z1 आपका फीचर मैप है, जिसके ऊपर जब आप रेल्यू लगा रहे हो तो आपको काइंड ऑफ एक नॉन लीनियर फीचर मैप मिल रहा है A1। A1 के ऊपर आप मैक्स पूलिंग लगा रहे हो तो आपको एक टेंसर मिल रहा है P1। P1 को आप फ्लैटन कर रहे हो तो आपको एक 1D टेंसर मिल रहा है जो हमारे आगे के न्यूरल नेटवर्क के लिए इनपुट का काम करेगा। Let's call it F। F को जब हम इन वेट्स के साथ डॉट प्रोडक्ट करा के इस बायस के साथ ऐड कर रहे हैं तो हमें मिल रहा है Z2, और इस Z2 को जब हम इस नोड के सिग्मॉइड के थ्रू पास कर रहे हैं तो हमें मिल रहा है A2, जो कि हमारा प्रिडिक्शन है, और उसी प्रिडिक्शन से हम अपना लॉस कैलकुलेट कर रहे हैं। ठीक है, इस पॉइंट पे आई वुड रिकमेंड, अगर आप वीडियो देख रहे हो तो ये डायग्राम को देख करके अपने कॉपी पे ये बनाने की कोशिश करो। अगर आपने एक बार ये Logical Flow समझ लिया ना तो आगे का काम बहुत ईजी हो जाएगा। सो Logical Flow तो हमने समझ लिया। एक काम करते हैं, इस Logical Flow के थ्रू हम लोग Forward Propogation करते हैं और Forward Propogation की रफ इक्वेशंस लिखते हैं, ये भी हमें काम आएगा। ठीक है, सो ध्यान से देखो। सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे Z1। Z1 कैसे कैलकुलेट हो रहा है? Z1 is actually convolution of X and W1, और जो रिजल्ट आ रहा है आप उसमें B1 ऐड कर रहे हो। इस तरीके से आपको Z1 मिल रहा है। ठीक है, A1 कैसे मिल रहा है? A1 is basically ReLU applied on Z1। Okay, next P1 कैसे मिल रहा है? P1 is max pool operation on A1। ठीक है, अब यहां चलते हैं, F कैसे मिल रहा है? F is basically a reshape operation. So आप फ्लैटन कर रहे हो, फ्लैटन करना is basically a reshape operation of P1। ठीक है, अब Z2 कैसे मिल रहा है? So Z2 is basically a dot product of F with W2, ठीक है, प्लस B2, और फिर A2 जो आपका प्रेडिक्शन है वो आपको कैसे मिल रहा है? Sigmoid of Z2। I hope आपको यहां तक समझ में आ रहा है।
इनफैक्ट यहाँ पे ये जो डॉट प्रोडक्ट है ये सही ऑर्डर में लिख देते हैं। It should be W two into F, because F का शेप इज़ फोर। अगर एक इमेज है तो फोर क्रॉस वन बोल सकते हो आप, अगर मल्टीपल इमेजेस है तो फोर क्रॉस एन हो जाएगा। और डब्ल्यू टू का शेप इज़ वन क्रॉस फोर, तो when you do dot product of one cross four और फोर क्रॉस वन तो it would be one cross one, और बायस भी वन क्रॉस वन है, तो जेड टू का जो शेप होगा वो होगा वन क्रॉस वन, जिसके ऊपर जब आप सिग्मॉइड अप्लाई करोगे तो ए टू मिलेगा, और ए टू का शेप भी क्या होगा one comma one, which will be a scalar. ठीक है, तो इसलिए मैंने ये सही ऑर्डर में लिख दिया, बाकी मैं इसको इरेज कर रहा हूँ। ये आपके सामने जो है ये है आपकी इक्वेशंस फॉर Forward Propogation. ऐसा समझ के चलो कि अगर आपके पास ये इक्वेशन है तो आप इसका प्रोग्राम लिख सकते हो पाइथन में, and you can always, uh, predict the output for a given image X. ठीक है, Forward Propogation हमारे पास है। अब हमें Back Propogation स्टडी करना है। ठीक है, देखो हमारा एंड गोल क्या है। हमारा एंड गोल है कि हमारे जितने भी Trainable Parameters हैं, हमारे जितने भी Trainable Parameters हैं, हमें उनके ऊपर ग्रेडियंट डिसेंट अप्लाई करना है और ऐसी वैल्यूज़ फाइंड आउट करनी है जिसके लिए हमारा लॉस मिनिमम हो जाए। ठीक है, तो इन शॉर्ट हमें ग्रेडियंट डिसेंट अप्लाई करना है। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, we have to apply gradient descent algorithm, और हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हम डब्ल्यू वन की ऐसी वैल्यू निकालें जो लॉस को मिनिमाइज करे, सिमिलरली डब्ल्यू टू की ऐसी वैल्यूज निकाले जो लॉस को मिनिमाइज करे, एंड सेम विथ बायस। यहाँ पर आपको बस एक चीज़ के ऊपर ध्यान देना है कि ये जो W है ये एक मैट्रिक्स है, ये डब्ल्यू टू भी एक मैट्रिक्स है। इनफैक्ट ये जो डेरिवेटिव होगा ये भी एक मैट्रिक्स होगा। ठीक है, ये डेरिवेटिव भी एक मैट्रिक्स होगा, बट कुछ, कुछ खास नहीं है, मैं धीरे-धीरे सब कुछ क्लियर कर दूंगा। आपको बस ये समझना है कि आपके पास डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू के कुछ रैंडम वैल्यूज़ हैं। जब आप शुरू करते हो, Forward Propogation लगाना शुरू करते हो, तो आपके पास इस डब्ल्यू वन का कुछ रैंडम वैल्यू होता है, इस बी वन का कुछ रैंडम वैल्यू होता है, इस डब्ल्यू टू का कुछ रैंडम वैल्यू होता है, इस बी टू का कुछ रैंडम वैल्यू होता है। बट आपको क्या करना है, धीरे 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 ग्रेडियंट डिसेंट अप्लाई करते हुए उन वैल्यूज़ को अपडेट करते जाना है टिल द लॉस इज मिनिमाइज्ड।
हम एग्जैक्टली वही प्रिंसिपल्स की बात कर रहे हैं जो हमने CNN में पढ़ा था, बिल्कुल सेम चीज़ हो रही है। अब बस हमें क्या करना है, हमें ये डेरिवेटिव्स निकालने हैं, ये डेरिवेटिव्स निकालने हैं। अगर हम ये चार डेरिवेटिव्स निकालने आ गए तो फिर हम ग्रेडियंट डिसेंट अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम ग्रेडियंट डिसेंट अप्लाई कर देंगे तो इवेंचुअली हम इन सब का सबसे ऑप्टिमाइज्ड वैल्यू निकाल पाएंगे और वही हमारा टारगेट है। तो इन शॉर्ट गोइंग फॉरवर्ड अब हमारा टारगेट है ये चार डेरिवेटिव्स कैलकुलेट करना, ठीक है। अब गोइंग फॉरवर्ड अगर आपको इस वीडियो को अच्छे से समझना है तो मेरी तरफ से आपको एक एडवाइस है कि ये जो पूरा का पूरा CNN आर्किटेक्चर है ना, इसको आप दो पार्ट्स में इमेजिन करो, ठीक है। So part one would be this CNN वाला पार्ट यहाँ तक, ठीक है, ये एक CNN है। और पार्ट टू में आप इसको इमेजिन करो, CNN वाला पार्ट, ठीक है, ये CNN वाला पार्ट और ये CNN वाला पार्ट, ठीक है। तो ये दोनों पार्ट्स ऑल दो एक दूसरे से कनेक्टेड है, बट फिर भी अगर आप इनको लॉजिकली सेपरेट करके स्टडी करोगे ना, समझना आपके लिए आसान हो जाएगा। इनफैक्ट मैं क्या करने वाला हूँ कि मैं इस वीडियो में इस CNN वाले पार्ट का Back Propagation आपको समझाऊंगा और नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको इस पूरे CNN वाले पार्ट का Back Propagation समझाऊंगा। और ऑब्वियसली दोनों लॉजिकली कनेक्टेड हैं तो आपको ये पूरी चीज़ ऑटोमेटिकली समझ में आने लग जाएगी कि ये दोनों साथ में कैसे हो रहा है, ठीक है। बट गोइंग फॉरवर्ड प्लीज़ एक बार वीडियो पॉज करो और ऐसे इमेजिन करो कि there are two separate neural networks, one of them is CNN and the second one is ANN. They are connected but they are different. So now let's focus कि ये चारों डेरिवेटिव्स हम कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो सिंस हम लोग Back Propagation कर रहे हैं तो हम लोग इस डायरेक्शन से स्टार्ट करेंगे। तो पहले हम लोग फोकस करेंगे W2 और B2 के डेरिवेटिव्स निकालने का, ठीक है। कैसे निकलेगा W2 और B2 का डेरिवेटिव? बहुत सिंपल है, मैंने आपको पहले भी बता रखा है। आपको डेरिवेटिव निकालने का मतलब क्या होता है, डिफ्रेंशिएट करने का मतलब क्या होता है? अगर यहाँ पे लिखा हुआ है ये चीज़, तो इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि W2 में एक यूनिट चेंज करने से लॉस में कितना चेंज आएगा, मतलब वेट को चेंज करने पे लॉस में कितना चेंज आएगा, ये आपको निकालना है। बट अनफॉर्चुनेटली W2 डायरेक्टली लॉस से कनेक्टेड नहीं है, there is a indirect connection. तो आप क्या करोगे, आप वो पूरा का पूरा चेन निकालोगे। जैसे यहाँ पर आप देखो, Let's find out del L by del W two. आपको ये सोचना है कि डब्ल्यू टू को चेंज करने में किसमें चेंजेस आएंगे। यू कैन सी, अगर आप डब्ल्यू टू में चेंजेस करोगे तो जेड टू में चेंजेस आएंगे, अगर आप जेड टू में चेंजेस करोगे तो ए टू में चेंजेस आएंगे which is your Y hat, और वाई हैट में चेंजेस करने पे एल में चेंजेस आएंगे। सो बेसिकली आप इस पूरे चेन को इस तरीके से लिख सकते हो कि del L by del A two multiplied by del A two by del Z two multiplied by del Z two by del W two. ठीक है, आपको ये तीनों डेरिवेटिव्स निकालने हैं in order to calculate this one. Similarly for B two same path follow होगा। बी टू को चेंज करने पे जेड टू चेंज होगा, जेड टू को चेंज करने पे ए टू चेंज होगा और ए टू को चेंज करने पे एल चेंज होगा। सो अगेन आप लिखोगे del L by del B two will be equal to del L by del A two multiplied by del A two by del Z two multiplied by del Z two by del B two. बस ये लास्ट वाला टर्म डिफरेंट है, बाकी ये दोनों टर्म्स बिल्कुल सेम है। ठीक है, सो हमें चार टोटल डेरिवेटिव्स निकालने हैं in order to calculate these two derivatives और हमारा काम हो जाएगा। ये दोनों डेरिवेटिव्स हम लोग इस वीडियो में कैलकुलेट करेंगे। बट अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि आप डब्ल्यू वन और बी वन के डेरिवेटिव्स को ऐसे, कैसे कैलकुलेट करोगे। ये थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इसके ऊपर फोकस करते हैं। चलो लेट्स सी कि हम del L by del W one कैसे निकालेंगे। तो फिर से आपको देखना है, ये पूरा फ्लो आपको पूरा हेल्प करेगा समझने में कि क्या चेंजेस हो रहे हैं। अगर आप अपने फिल्टर के वेट्स चेंज करोगे डब्ल्यू वन, तो उससे ऑब्वियसली जेड वन चेंज होगा। अगर जेड वन चेंज हुआ तो ए वन चेंज होगा, ए वन चेंज हुआ तो पी वन चेंज होगा, पी वन चेंज होने से एफ चेंज होगा, एफ चेंज होने से जेड टू चेंज होगा, जेड टू से ए टू चेंज होगा और ए टू से एल चेंज होगा। तो यू कैन सी कितना बड़ा फ्लो हो रहा है। सो आप इस पूरी चीज़ को ऐसे लिख सकते हो, del L by del A two multiplied by del A two divided by del Z two multiplied by del Z two by del F multiplied by del F by del P one multiplied by del P one by del A one multiplied by del A one by del Z one multiplied by del Z one by del W one.
And going by the same logic, अगर आप निकालना चाहो del L by del B one, तो सब कुछ सेम होगा, बस ये लास्ट वाला टर्म डिफरेंट होगा। मैं लिख देता हूँ, this will be the outcome. काफ़ी बड़ा एक चेन बन गया और आपको ये सारे डेरिवेटिव्स कैलकुलेट करने हैं in order to find out these derivatives. अब यहाँ पे कुछ बहुत इंटरेस्टिंग आइडियाज़ हैं, जैसे कि आपको ये सीखना है कि आप कॉन्वोल्यूशन ऑपरेशन का Back Propogation कैसे कैलकुलेट करते हो। ये लास्ट वाला डेरिवेटिव कॉन्वोल्यूशन के Back Propogation से निकलेगा। सिमिलरली ये जो डेरिवेटिव है जहाँ पे आप एफ और पी में चेंजेस करना चाह रहे हो, ये फ्लैटन के कॉन्वोल्यूशन से निकलेगा। और सिमिलरली ये वाला जो डेरिवेटिव है ये मैक्स पूलिंग के कॉन्वोल्यूशन, अ, मैक्स पूलिंग के Back Propogation से निकलेगा। सो, ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, बिकॉज नेक्स्ट वीडियो में हम तीन इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे कि how to apply back propagation on first of all convolution, flatten layer and max pooling layer. ये तीन इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स अगर आप पढ़ोगे और समझ जाओगे तो ही आप ये डेरिवेटिव्स कैलकुलेट कर पाओगे। ठीक है, जो भी है, अब इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग ये दोनों जो डेरिवेटिव्स हैं ये कैलकुलेट कर लेंगे। ये दोनों नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक है। सो चलो guys, let's calculate these two derivatives. ठीक है, सो मैंने क्या किया है, जो ए एन एन वाला पार्ट था हमारे आर्किटेक्चर का, उसको यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। You can see flatten layer के बाद से जो भी कुछ है यहाँ पे मैंने लिख लिया है। अब यहाँ पे हमारी Forward Propogation वाली इक्वेशंस भी हैं। एक चीज़ बस आपको ध्यान देना है कि ये डब्लू टू, ये ए टू, ये सारे मेट्रिसेस हैं। ठीक है, ये जेड टू, ये सारे मेट्रिसेस हैं। इनका शेप आपको मैंने शुरू में बता रखा है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें ये दोनों डेरिवेटिव्स निकालने हैं। एंड क्लियरली हमें क्या करना है, हमें एक, दो, तीन और ये चार अलग-अलग डेरिवेटिव्स निकालने हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग इस वाले डेरिवेटिव पे फोकस करेंगे बिकॉज ये दोनों में कॉमन है। सो हमें कैलकुलेट करना है del L by del A two. ठीक है, अब थोड़ी देर के लिए हम मान लेते हैं कि हमारा जो लॉस फंक्शन है वो हम सिर्फ एक सिंगल इमेज के ऊपर अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, तो थोड़ी देर के लिए हम सिंस एक सिंगल इमेज के ऊपर काम कर रहे हैं तो हम ए टू को एज मैट्रिक्स नहीं, small A two as scalar denote करेंगे। And this will be, uh, for a single image, it would be minus y i log a two. A two ही हमारा by the way y hat है, आउटपुट है, minus one minus y i log of one minus a two, ठीक है। अब जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो आपको मिलेगा y i by a two minus one minus y i one minus a two, और ये माइनस ए टू का माइनस इसको प्लस कर देगा और ये बन जाएगा minus y i times one minus a two plus a two times one minus y i divided by a two multiplied by one minus a two. इसको अगर हम थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें मिलेगा minus y I plus y I a two plus a two minus a two y I divided by a two one minus a two. ये वाला टर्म, ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा a two minus y I divided by a two one minus a two. ये है del L by del A two. Okay, अब हम क्या करेंगे, हम ये निकालेंगे del A two by del Z two, ठीक है, ये भी दोनों में कॉमन है, तो इसके लिए हमें ये इक्वेशन की ज़रूरत पड़ेगी। So del A two by del, I am sorry, इस इक्वेशन की ज़रूरत पड़ेगी, इस वाले की, सेकंड वाले की। डेल जेड टू हो जाएगा, since it is sigmoid of Z two, तो it would be <clears throat> sigmoid of Z two one minus sigmoid of Z two. आपको पता है सिग्मॉइड का डेरिवेटिव क्या होता है, और सिग्मॉइड ऑफ जेड टू है क्या, it is basically A two, ठीक है। तो फॉर अ सिंगल इंस्टेंस हम उसको ए टू ले रहे हैं, स्मॉल वाला, मैट्रिक्स नहीं ले रहे, वन माइनस ए टू, ठीक है। तो ये मिल गया मुझे del A two by del Z two, ये वाला टर्म, ठीक है। अब हम निकालेंगे ये वाला term, del Z two by del W two, उसके लिए हमें ये वाला इक्वेशन चाहिए। तो you can see del Z two by del W two, और ये मैट्रिक्स डिफ्रेंसिएशन हम डायरेक्टली कर देंगे, तो क्लियरली हमारे पास आंसर में आ जाएगा एफ। एफ क्या है? एफ इज दिस मैट्रिक्स जहाँ पे चार इनपुट्स हैं, ठीक है। ये हो गया del Z two by del W two. Similarly हम निकालेंगे del Z two by del B two. So इस केस में del Z two by del B two हो जाएगा वन। आई होप आपको समझ में आ रहा है। और अब हम क्या करेंगे, तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे। सो हम लिखेंगे del L by del W two हो जाएगा A two minus Y I A two one minus A two multiplied by ये वाला term A two one minus A two multiplied by F ठीक है? ये कैंसिल आउट हो गया and this will be A two minus Y I multiplied by F. A two को हम ए टू मैट्रिक्स से रिप्लेस कर देते हैं और वाई को वाई मैट्रिक्स से और एफ को एफ रहने देते हैं, ठीक है। और similarly del L by del B two क्या हो जाएगा, A two minus Y I A two one minus A two multiplied by A two one minus A two multiplied by one, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे और यहाँ पे भी आ जाएगा A two matrix minus Y, ठीक है। अब थोड़ा शेप एनालिसिस कर लेते हैं, सोच के देखना। अगर मैं आपसे पूछूं कि del L by del W two का शेप क्या होना चाहिए, तो del L by del W two को हम यूज़ किस लिए कर रहे हैं, डब्ल्यू को अपडेट करने के लिए, तो इसका शेप वही होना चाहिए जो डब्ल्यू टू का होना चाहिए, राइट, बेसिकली, ठीक है। और वो शेप क्या था वो हमने यहाँ पे डिस्कस किया था वन कॉमा फोर। तो हमें मेक श्योर करना है कि इसका शेप वन कॉमा फोर हो। देखो कैसे आएगा, ए टू का शेप क्या है वन कॉमा वन, इसका शेप क्या है वन कॉमा वन, तो इन दोनों का सब्ट्रैक्शन का शेप क्या होगा वन कॉमा वन। एफ का शेप क्या है, अगर आप ऊपर जाओ और यहाँ पर देखो एफ का शेप क्या है, यहाँ पे जो मुझे मिल रहा है ये बेसिकली है four comma one, this is four comma one, this is four comma one, ठीक है। तो आप क्या कर दोगे, इसको ट्रांसपोज कर दोगे, तो इसको आप जैसे ही ट्रांसपोज करोगे ये बन जाएगा वन कॉमा फोर और इनके बीच का डॉट प्रोडक्ट क्या हो जाएगा <clears throat> वन कॉमा फोर, जो हमें चाहिए था, ठीक है। So in short del L by del W two का जो डेरिवेटिव है मैट्रिक्स फॉर्म में वो है A two minus Y F transpose, और del L by del B two का जो डेरिवेटिव है वो है ए टू माइनस वाई। ये रहा हमारा आंसर, ठीक है। इस वीडियो में हमें जो अचीव करना था वो हमने अचीव कर लिया। <clears throat> अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, ये दोनों डेरिवेटिव्स कैलकुलेट करेंगे और उसमें हम लोग ये कॉन्सेप्ट सीखेंगे, ठीक है। अच्छा, एक छोटी सी चीज़ और डिस्कस कर लेते हैं जल्दी से। अ, अभी तक हम ये मान के चल रहे थे कि एक ही इमेज के ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं, बट व्हाट इफ हम मिनी बैच ग्रेडियंट डिसेंट लगा रहे हैं, उसमें क्या होगा, बैच ऑफ इमेजेस फ्लो करेंगे, ठीक है। एक साथ आप, अ, मान लो 32 या 64 इमेजेस भेजोगे और एक साथ 32 या 64 के ऊपर प्रिडिक्शन होगा और फिर Back Propagation अप्लाई होगा। तो इन दैट केस क्या होगा, अभी तक हम क्या लेके चल रहे थे कि एफ का शेप क्या है, 4 comma 1, because there are, uh, 4 numbers of one image. But मान लो अगर आपके पास एम इमेजेस होंगे तो एफ का शेप क्या हो जाएगा, एफ का शेप हो जाएगा 4 क्रॉस एम। सिमिलरली आपका ए टू जो है, जो प्रिडिक्शन है, उसका भी शेप क्या हो जाएगा, उसका शेप हो जाएगा 1 कॉमा एम। सिमिलरली आपका जो वाई है उसका भी शेप हो जाएगा 1 कॉमा एम, ठीक है। तो एक बार नीचे आके देखते हैं कि इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। मान लो हमारे पास एक साथ एम इमेजेस के ऊपर हम काम कर रहे हैं, तो ए टू का शेप क्या है, 1 कॉमा एम माइनस वाई का शेप क्या है, 1 minus M, sorry 1 comma M. तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करने पे जो मैट्रिक्स मिलेगा वो भी कितना होगा, 1 बाय एम। और एफ ट्रांसपोज क्या होगा, अभी हमने देखा एफ का शेप क्या है, 4 कॉमा एम, ठीक है। तो उसका ट्रांसपोज हो जाएगा एम कॉमा फोर। अब फिर से आप डॉट प्रोडक्ट करोगे, एम एम कॉमन है तो आउटपुट अभी भी कितना आएगा, 1 बाय फोर। सो ये जो डेरिवेटिव है ना, ये हमेशा एक मैट्रिक्स रहेगा 1 बाय फोर का। आप भले ही एक इमेज भेज रहे हो या फिर आप बैच ऑफ इमेज भेज रहे हो, हमने मैट्रिक्स को इस तरीके से यूज़ किया है कि डेरिवेटिव्स का जो मैट्रिक्स है, इस डेरिवेटिव का जो मैट्रिक्स है वो हमेशा 1 बाय फोर होगा, बिकॉज डब्ल्यू टू का शेप इज 1 बाय फोर, ठीक है। आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है।
So yeah that's it for the part one guys. I really hope मैं सिंप्लीफाई कर पाया पूरी चीज़ को और आपको चीज़ें समझ में आई। नेक्स्ट uh, पार्ट में जैसा मैंने आपको बोला, कॉन्वोल्यूशन, मैक्स पूलिंग और फ्लैटन के ऊपर Back Propagation कैसे लगता है वो सीखेंगे। और फिर थर्ड पार्ट में एक थोड़ा और कॉम्प्लेक्स आर्किटेक्चर लेकर के उसके ऊपर हम लोग Back Propagation परफॉर्म करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने ये वीडियो देखा है, एक बार खुद से कॉपी पेन लेकर के चीज़ों को करने की कोशिश करो। मैंने ऐसे ही सीखा है, आपको भी समझ में आ जाएगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना। <laughs> आप बिलीव नहीं करोगे, मैं रात भर जगा हूँ इसके लिए और अब सुबह उठ करके वीडियो शूट कर रहे हैं, तो, अ, काफ़ी मेहनत लगी है। लाइक कर देना और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब, ठीक है। That's it from my side, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।